Hello guys, welcome to my YouTube channel Way to Physics. I am Sandhya and देखिए यहाँ पर हम दिसंबर 2019 का कंटूर का क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। सो, देखिए let C be circle of radius pi by four centered at z equals to 1 by 4 in the complex z plane that is transversed counterclockwise. The value of integral z square dz by sin square 4z. देखो सेंटर क्या है, z equals to one by four, मतलब कि ये z not है हमारे पास। और हम लिखते कैसे है, z minus z naught is equals to r। तो कितना है ये आपके पास, z minus one by four is equals to pi by four. अब सबसे पहले हमारे पास इंटीग्रल ये है z square by sine square four z d z, ठीक है। तो अब देखो अगर हम पोल्स निकालेंगे तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, डिनोमिनेटर को जीरो के इक्वल इक्वेट करते हैं। सो इक्वेट करेंगे तो हमारे पास ये क्या होगा, साइन स्क्वायर एन पाई, है ना। जो हमारे पास जीरो टर्म होती है साइन स्क्वायर की वो एन पाई टर्म पे होती है। तो स्क्वायर हमने बोथ साइड ले लिया है। सो फोर जेड कितना आ जाएगा एन पाई कंपेयर करने पर, तो जेड कितना आ जाएगा एन पाई बाय फोर, जहां पे एन कितना होगा that is zero plus minus one plus minus two and so on, ठीक है। अब z कितना होगा, zero plus minus pi by four plus minus pi by two and so on. अब जो हमारे पास सर्कल बनेगा ये हमारे पास वन बाय फोर है, यहाँ से सेंटर होगा और ये पाई बाय फोर और ये पाई बाय फोर रेडियस होगा यहाँ पर, तो ये आपके पास कुछ ऐसे आएगा, ठीक है। तो जो जीरो है वो तो हमारा इसमें लाई कर रहा है बट और प्लस वाला भी लाई कर रहा है, है ना, लेकिन जो माइनस वाला है वो लाई नहीं कर रहा है। तो इसका मतलब जीरो और प्लस पाई बाय फोर तो हमारे पोल्स इनसाइड है, तो हम इन्हीं को देखते हैं। अब अगर z equals to zero है तो लिमिट हम लगाते हैं z tends to zero z square divided by sine square four z। तो अब देखो जीरो पुट करने पर क्या हमारी ये जीरो बाय जीरो फॉर्म बन रही है, है ना। तो हम क्या करेंगे, एल हॉस्पिटल रूल अप्लाई करेंगे, ठीक है। So L hospital rule apply करने पर limit z tends to zero, हम दोनों तरफ क्या करेंगे डिफ्रेंसिएशन, तो ये होगा two z divided by two sine four z और कॉस फोर जेड, टू से टू कैंसिल हो गया। अब दोबारा अगर हम अप्लाई कर रहे हैं तब भी जीरो बाय जीरो फॉर्म बन रही है, सो इसका मतलब हम दोबारा करते हैं और ये बनेगा one by अच्छा देखो यहाँ पे एक और फोर भी मल्टीप्लाई में होगा ना, क्योंकि z साइन के उसमें करेंगे थीटा का तो ये भी आएगा। सो, अगर हम कॉस का करेंगे तो वो तो होगा minus four square sine square four z बन जाएगा, और साइन का करेंगे तो plus four square cos square four z, है ना। अब ठीक है, हम इसको क्या लिख सकते हैं, चलो लिखो मत, कॉस टू थीटा वाली टर्म भी मत लिखो, बट क्या होगा, जीरो अप्लाई करने पर ये वाली टर्म अब आपकी जीरो बन जाएगी और ये वाली आ जाएगी आपके पास वन बाय फोर स्क्वायर। तो इसका मतलब क्या है, ये आपके पास फाइनाइट है, ठीक है। तो क्या हो गया, ये हमारे पास रिमूवेबल सिंगुलैरिटी है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले तो हम ये पता कैसे करेंगे रिमूवेबल का, तो हमारे पास स्टेप्स होते हैं, limit z tends to zero f of z अगर हमारे पास है फाइनाइट, ठीक है, तो तो आएगी वो रिमूवेबल सिंगुलैरिटी। सबसे पहले हमने क्या किया, सिंगुलैरिटीज निकाली जिसे हम पोल्स बोलते हैं, उसके बाद हम चेक कर रहे हैं, तो ये तो हो गई रिमूवेबल। लेकिन अगर z tends to zero f of z जो है वो हमारे पास इनफाइनाइट है, लेकिन जब हम limit z tends to zero z minus z naught वाली टर्म m जो कि ऑर्डर पे है, ठीक है, तो ये करेंगे एफ ऑफ z पे, तो ये कितनी आनी चाहिए, फाइनाइट। तब हम क्या कंसीडर करते हैं, पोल, है ना। और ये तो है हमारे पास। अब इसमें हमारी दो सिचुएशंस होती है कि जो लॉरेंट सीरीज एक्सपेंशन होगा हमारे पास, ठीक है, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, हम जो साइन, साइन कॉस और टेन होता है इसमें हम क्या करते हैं, एक्सपेंड कर देते हैं, ठीक है। तो जो एक्सपेंशन होगा हमारा एफ ऑफ जेड का, ठीक है, Laurent series expansion of f of z, इसमें क्या होगी, फाइनाइट नंबर्स होगी नेगेटिव पावर के लिए, ठीक है। तो, तो ये हो गई हमारे पास पोल वाली सिचुएशन। लेकिन अगर limit z tends to zero f of z, ये क्या हो रही है, लिमिट नॉट एग्जिस्ट और या फिर लॉरेंट सीरीज एक्सपेंशन से हमें क्या मिल रहे हैं, infinite numbers of negative power, तो हमारे पास क्या होगा, असेंशियल सिंगुलैरिटी, ठीक है। तो ये हमारे पास स्टेप्स हुए। तो इसका मतलब जो z ज़ीरो है उसमें क्या हो रही थी, फाइनाइट आ रही थी हमारी, तो मतलब कि रिमूवेबल सिंगुलैरिटी है, ठीक है। और पाई बाय फोर करने पर देखो क्या होगा, हमारा एग्जिस्ट करेगा, है ना।
और इनफाइनाइट चला जाएगा, ठीक है। तो हम रेजिड्यू वाले मेथड से करेंगे। तो अब देखो z square by sine square four z limit z tends to pi by four. अब देखो क्या है ये, z या तो इस फॉर्म में करो कि माइनस पाई बाय फोर लेके करते हैं तो वो थोड़ा कंफ्यूजिंग हो जाता है, तो उस चक्कर में हम पढ़ते ही नहीं है। हमें क्या है, क्वेश्चन सॉल्व करना है और अच्छे से करना है ताकि स्टेप्स में हम कंफ्यूजन ना हो, क्योंकि ये टाइम कंज्यूमिंग भी हो जाते हैं हमारे कभी कभी क्वेश्चंस, ठीक है। तो अब z minus pi by four को हमने क्या किया, t लेट कर लिया, ठीक है। जीरो होता है तो वो तो सिंपल देखो z करके पुटअप हो जाता है, बट यहाँ पे अब क्योंकि फोर जेड है तो यहाँ पे कंफ्यूजन हो जाएगी, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसको हमने टी लेट कर दिया, तो इसका मतलब जब z पाई बाय फोर होगा तो हमारा है ना, और z कितना बन जाएगा, t plus pi by four, ठीक है। तो अब यहाँ से z में देख लेंगे हम, तो हमारे पास ये कितना आ जाएगा। अब क्योंकि ये साइन स्क्वायर वाली फॉर्म है तो हम क्या करते हैं, इसको एक्सपेंशन कर लेते हैं और कॉफिशिएंट देखते हैं हम जस्ट, ठीक है। कॉफिशिएंट किसका देखेंगे, वन बाई टी का, ठीक है। तो अब देखो, या फिर लिख दो z minus pi by four, क्योंकि यही हमारे पास z माइनस z नॉट है, है ना। तो अब f ऑफ z जो है वो कितना हो जाएगा, f of t plus pi by four. तो यही हम वैल्यू पुटअप कर देते हैं, t plus pi by four whole square sine square four t plus pi by four whole square, ठीक है। तो अब देखो ये कितना हो जाएगा, ऊपर ओपन कर देते हैं a plus b whole square pi square by sixteen plus two pi t by four divided by, अब ये हो जाएगा साइन स्क्वायर, फोर से फोर कैंसिल हो जाएगा, बट ये क्या होगा फोर टी प्लस पाई, ठीक है। अब देखो वैसे अगर पाई हमारा इस चेंज में पाई में है, ठीक है, तो हमारे पास क्या होगा, वैसे तो ये क्या आना चाहिए आपका नेगेटिव, लेकिन स्क्वायर है, ठीक है, बिकॉज ऑफ स्क्वायर ये क्या हो जाएगा पॉजिटिव, तो हम इसको जस्ट ऐसे ही साइन स्क्वायर फोर्टी रहने देते हैं, ठीक है। तो ये कितना बन जाएगा pi t by two divided by sine square four t, क्योंकि माइनस ले लो कोई बात नहीं, minus of sine square four t, but या तो ऐसे लिखो कि साइन फोर टी का होल स्क्वायर, ठीक है। तो माइनस माइनस कट गया। तो अब हम इसको क्या करते हैं, साइन को ओपन कर देते हैं, pi square by sixteen plus pi t by two divided by four t minus four t whole cube by three factorial plus four t raise to power five by five factorial and so on, और इसका होल स्क्वायर, ठीक है। फिर हम क्या करते हैं, ये था टी स्क्वायर कॉमन ले लिया, one plus pi square by sixteen t square plus pi by two t, ठीक है, डिवाइडेड बाय, अब हम इसमें से four t, four square t square common ले लेते हैं, तो ये कितना होगा one minus four t square divided by three factorial plus four t raise to power four divided by five factorial and so on, ठीक है। तो अब ये टी स्क्वायर से टी स्क्वायर तो कैंसिल हो गया। अब ये जो है बाइनोमियली एक्सपेंशन इसको ऊपर शिफ्ट कर देते हैं, तो कितना हो जाएगा ये one plus pi square by sixteen t square plus pi by two t divided by four square, और ये हो जाएगा वन प्लस, अब इसको हम एक्स ट्रीट कर लेते हैं, तो मतलब कि four t whole square by three factorial, फिर माइनस साइन, क्योंकि माइनस कॉमन ले लिया ना हमने, तो यहाँ से four t four by five factorial इसका होल स्क्वायर, आगे वाली टर्म की हमें जरूरत ही नहीं है, ठीक है। तो अब हमें देखना है, ये था हमारे पास, अब लिमिट जब हम टी टेंड्स टू जीरो में शिफ्ट करते हैं या फिर जस्ट एक्सपेंशन ही देख लो, हमें टी एक्सपेंशन देखना है, ठीक है। तो ये कितना है पाई बाय टू और फोर स्क्वायर टी, ये हमारे पास कॉफिशिएंट हो गया, और ये रेजिड्यू भी हो गया हमारे पास z equals to pi by four पे, ठीक है। तो कितना आ जाएगा ये पाई बाय थर्टी टू। अब इंटीग्रल क्या होता है हमारे पास टू पाई आयोटा, और रेजिड्यू कितना है हमारे पास पाई बाय थर्टी टू, तो ये कितना आ जाएगा iota pi square by sixteen. So देखो इसके अकॉर्डिंगली हमारा थर्ड ऑप्शन करेक्ट आ जाएगा, ठीक है। सो ये था हमारे पास दिसंबर 2019 का कंटूर का क्वेश्चन। सो ऐसे ही वीडियोस आपको आगे मिलते रहेंगे, तो तब तक के लिए बने रहिए, सपोर्ट करते रहिए। Thank you.